नमस्कार, basics of stock market for beginners इस सीरीज में आपका स्वागत है। इस सीरीज में हम Stock Market के बेसिक्स से रिलेटेड सारी चीज़ें जानने वाले हैं, जैसे कि Stock Market कैसे काम करता है, यहाँ पे आप returns कैसे कमा सकते हो, क्या कुछ चीज़ें हैं जो सक्सेसफुल होने के लिए आपको फॉलो करनी है, साथ ही वो क्या कुछ चीज़ें हैं जो आपको अवॉइड करनी चाहिए। ये सारी चीज़ें इस सीरीज में हम समझने वाले हैं। So let's begin. और अगर आप चैनल पर नए हो या फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही इस बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए। साल 2014 में अमेरिका में Ronald Read का नाम काफी चर्चा में था। उसके पीछे ये रीजन था कि Ronald Read का जन्म एक साधारण परिवार में हुआ था। उन्होंने 25 साल फोर व्हीलर्स को रिपेयर करने का काम किया और जिंदगी के 17 साल साफ सफाई का काम किया। इसके बावजूद भी जब 2014 में उनकी डेथ हुई तब उनकी net worth 8 million dollar थी, यानी करीब 56 करोड़ रुपए। इन 56 करोड़ में से 12 करोड़ रुपए उन्होंने फैमिली के लिए रखे और बाकी पैसे फिलेंथ्रोपी के लिए दे दिए, जिसमें से लाइब्रेरीज और हॉस्पिटल्स बनवाए गए। जो लोग Ronald Read को अच्छे से जानते थे उन्हें भी ये आइडिया नहीं थी कि Ronald Read के पास इतना पैसा कहाँ से आया। Ronald Read को ना लॉटरी लगी थी, ना ही कहीं से अचानक से पैसा आया था। जब लोगों को Ronald Read के पास इतना पैसा कहाँ से आया इसका असली रीजन पता चला तो सब लोग हैरान हो गए। Ronald Read ने अपनी छोटी-छोटी इन्वेस्टमेंट Stock Market में इन्वेस्ट की बड़ी-बड़ी कंपनीज में, और वो छोटी-छोटी इन्वेस्टमेंट्स लॉन्ग टर्म में कंपाउंड होकर 8 million डॉलर यानी करीब 56 करोड़ रुपए में तब्दील हो गई। तो ये थी मिस्टर Ronald Read की स्टोरी। अगर आपको इस स्टोरी के डिटेल में जाना है तो आप the psychology of money book पढ़ सकते हो, उसमें ऐसी कई सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई गई हैं। India की अगर बात की जाए तो India में भी कई सारी ऐसी सक्सेस स्टोरीज रही हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम इन्फोसिस की बात करते हैं तो इन्फोसिस का आईपीओ 1993 में आया था। आईपीओ में इन्फोसिस के एक शेयर की प्राइस 95 रुपीज थी। धीरे-धीरे इन्फोसिस की काफ़ी अच्छी खासी ग्रोथ होने लगी। अगर आपने 1993 में इन्फोसिस का आईपीओ के टाइम उसमें 10,000 रुपए इन्वेस्ट किए होते तो उसकी वैल्यू आज 11 करोड़ से भी ज़्यादा होती। पिछले 27 सालों में इन्फोसिस के शेयर ने कंपाउंडेड सालाना 41% का रिटर्न दिया है, जो कि बहुत ही अच्छा रिटर्न है। सिमिलरली ऐसी कई सारी कंपनीज आपको इंडियन मार्केट में मिल जाएगी। फॉर एग्जांपल अगर हम टीसीएस की बात करते हैं तो टीसीएस का आईपीओ 2004 में आया। तो टीसीएस में अगर आप 2004 में 10,000 रुपीज इन्वेस्ट करते तो उसकी वैल्यू आज 2.8 लाख रुपीज होती, यानी हर साल आपको लगभग 23% का कंपाउंडेड सालाना रिटर्न मिलता। रिलायंस इंडस्ट्रीज की बात की जाए तो रिलायंस इंडस्ट्रीज का आईपीओ 1977 में आया। अगर आपने 1977 में रिलायंस इंडस्ट्रीज में 10,000 रुपीज इन्वेस्ट किए होते तो उसकी वैल्यू भी आज 2 करोड़ रुपए से ज्यादा होती, यानी कंपाउंडेड सालाना आपको 19.47% का रिटर्न मिल जाता। एचडीएफसी बैंक की बात करते हैं तो एचडीएफसी बैंक का आईपीओ 1995 में आया था। आईपीओ मतलब जब कंपनी पहली बार स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्ट होती है तो उस प्रोसेस को IPO that is initial public offering कहते हैं। तो तब से लेकर अब तक एचडीएफसी बैंक ने भी बहुत अच्छे रिटर्न्स इन्वेस्टर्स को दिए हैं। अगर आप 1995 में एचडीएफसी बैंक में 10,000 रुपीज इन्वेस्ट करते तो उसकी वैल्यू आज 1 करोड़ से भी ज्यादा होती। तो ये सारी चीजें हमें बताती है कि India में कई सारी कंपनीज हैं जो खुद भी पैसा बना रही है और इन्वेस्टर्स के लिए भी पैसा बना रही है। तो ऐसी कई सारी सक्सेस स्टोरीज हैं।
तो इस सीरीज में हम उन सक्सेस स्टोरीज के बारे में बात करेंगे और सक्सेस के लिए क्या कुछ चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, क्या कुछ कॉमन चीज़ें हैं उनके बारे में बात करेंगे। साथ ही इन्वेस्टमेंट वर्ल्ड में बहुत सारी फेलियर स्टोरीज भी हैं, उनके बारे में भी हम बात करेंगे और उनसे हमें क्या कुछ सीखने मिलता है इसके बारे में भी हम इस सीरीज में बात करने वाले हैं। और साथ ही हम ये भी देखेंगे कि Warren Buffett, Ray Dalio, Carlos Slim Helú, इन्होंने मार्केट से बिलियंस एंड बिलियंस डॉलर्स कैसे कमाए। तो शुरुआत करेंगे Stock Market की हिस्ट्री से। साल 1602 तक कंपनीज अपना बिजनेस चलाने के लिए और उसे बढ़ाने के लिए दो तरीके के कैपिटल का इस्तेमाल कर रही थी। पहला है कंपनी के जो ओनर्स हैं उनसे पैसा लेकर कंपनी को चलाना और उसे बढ़ाना, साथ ही कंपनी को जो भी प्रॉफिट हो रहा है उससे ही कंपनी का बिजनेस बढ़ाना। और दूसरा था लोन यानी कर्ज लेना। तब के जो लेंडिंग इंस्टीट्यूशंस, किंग्स और बाकी कुछ इंस्टीट्यूशंस थी उनसे पैसा उधार लेना और उस पैसे से अपने बिजनेस को चलाना और बढ़ाना। लेकिन साल 1602 में डच ईस्ट India कंपनी एक नया कंसेप्ट लेकर आई। इस कंसेप्ट में उन्होंने लोगों से पैसा लिया और लोगों को अपने शेयर्स दिए यानी कंपनी में भागीदारी दी। तो डच ईस्ट India कंपनी का ये कंसेप्ट काफी पॉपुलर हुआ और बाकी कंपनीज भी इस कंसेप्ट को फॉलो करने लगी। वो भी पब्लिक से पैसा लेने लगी और उन पैसों से अपना बिजनेस बढ़ाने लगी और बदले में लोगों को कंपनी में भागीदारी देने लगी। तो इन सब चीजों के चलते एम्स्टर्डम Stock Exchange शुरू हुआ, जो कि दुनिया का सबसे पहला Stock Exchange माना जाता है। ये कंसेप्ट इतना पॉपुलर हुआ कि बाकी कंट्रीज में भी ये तेजी से फैलने लगा, जिसके बाद पोर्तुगल, फ्रांस, स्पेन इन जैसे कंट्रीज के कई सारी कंपनीज ने लोगों से पैसा रेज करना शुरू किया और इस तरह अलग-अलग कंट्रीज में Stock Market शुरू हुआ। फिर 1773 में लंदन Stock Exchange शुरू हुआ। साल 1817 में NYSE that is New York Stock Exchange शुरू हुआ, जो कि फिलहाल दुनिया का सबसे बड़ा Stock Exchange है। NYSE वॉल स्ट्रीट पर है, इसलिए कई बार यूएस Stock Market का जिक्र वॉल स्ट्रीट के नाम से होता है। फिर 1875 में India में BSE that is Bombay Stock Exchange शुरू हुआ, जो कि एशिया का सबसे पहला Stock Exchange था। बॉम्बे Stock Exchange से पहले मुंबई के टाउन हॉल के पास बनियान यानी बरगद ट्री के नीचे लोग शेयर्स का लेन देन करते थे। बॉम्बे Stock Exchange के बाद India में और भी कई सारे स्टॉक एक्सचेंजेस शुरू हुए, जैसे कि 1894 में अहमदाबाद Stock Exchange शुरू हुआ और बाद में बाकी Stock Exchange शुरू हुए, जैसे कि 1908 में कलकत्ता Stock Exchange शुरू हुआ और 1986 में मगध Stock Exchange शुरू हुआ। जिसके बाद आया 1992 का Scam. 1992 तक बीएसई India का सबसे बड़ा Stock Exchange था, लेकिन 1992 के Scam के बाद इंडियन गवर्नमेंट को लगा कि India में एक और पावरफुल Stock Exchange होना चाहिए, इसलिए 1992 में NSE that is National Stock Exchange शुरू हुआ और 1994 में NSE पर ट्रेडिंग शुरू हुई। आज NSE India का सबसे बड़ा Stock Exchange है। India के दोनों main stock exchanges that is NSE और बीएसई मुंबई में है। बीएसई दलाल स्ट्रीट पर है। दलाल स्ट्रीट इस शब्द का उपयोग किया जाता है। वही NSE मुंबई के BKC that is Bandra Kurla complex में है। फिर बीएसई ने भी NSE को फॉलो करते हुए इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग शुरू की। फिर 1996 से डीमैट अकाउंट आया, जिसमें ऑनलाइन तरीके से शेयर स्टोर होने लगे।
डीमैट अकाउंट आने से पहले फिजिकल फॉर्मेट में शेयर्स का लेन देन होता था, तो उस टाइम शेयर्स खरीदने के लिए और बेचने के लिए लोगों को स्टॉक एक्सचेंज जाना होता था, लेकिन डीमैट अकाउंट आने के बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गए। साथ ही कई बार वो फिजिकल शेयर्स फट जाते थे और कई बार चोरी भी हो जाते थे, तो ये सारे प्रॉब्लम्स डीमैट अकाउंट ने सॉल्व किए। 1996 में ही निफ्टी 50 जो कि NSE का मुख्य इंडेक्स है वो शुरू हुआ और सेंसेक्स जो कि बीएसई का मुख्य इंडेक्स है वो 1986 में शुरू हुआ था। सेंसेक्स और निफ्टी 50 क्या होते हैं इनके बारे में हम इसी सीरीज में आगे बात करने वाले हैं। सेंसेक्स में टोटल 30 कंपनीज हैं। 1986 में जब सेंसेक्स शुरू हुआ तब सेंसेक्स में कौन-कौन सी कंपनीज थी आप स्क्रीन पर देख सकते हो। तो 1986 में सेंसेक्स में मेनली मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज थी। जो कंपनीज खराब परफॉर्म करती है उन्हें सेंसेक्स से हटाया जाता है और जो कंपनीज बहुत अच्छा परफॉर्म करती है उन्हें सेंसेक्स में ऐड किया जाता है। आज सेंसेक्स में जो 30 कंपनीज है उनमें से 7 कंपनीज ऐसी हैं जो 1986 में भी सेंसेक्स में शामिल थी। Reliance Industries, Tata Steel, L and T that is Larsen and Toubro, M and M that is Mahindra and Mahindra, H U L, Nestle India और I T C, ये वो 7 कंपनीज हैं। और बाकी 23 कंपनीज आज जो कंपनीज सेंसेक्स में हैं उनमें से ज्यादातर कंपनीज टेक्नोलॉजी और सर्विस बेस्ड कंपनीज हैं। 1986 में सेंसेक्स में एक भी टेक्नोलॉजी कंपनी या फिर बैंक नहीं थी। तो इस तरह आप देख सकते हो कि पिछले 35 साल में किस तरह से बिजनेसेस में ट्रेंड बदलते चले गए। 1986 से लेकर अब तक सेंसेक्स ने इन्वेस्टर्स को कंपाउंडेड सालाना 13.86% के रिटर्न्स दिए हैं, जो कि बाकी कई सारे इन्वेस्टमेंट एवेन्यूज से बेहतर है। अब हम बात करेंगे Stock Market में मिलने वाले रिटर्न्स के बारे में। Stock Market में दो तरीके के रिटर्न्स मिलते हैं, पहला है डिविडेंड और दूसरा है शेयर प्राइस बढ़ने से आपको जो फायदा मिलता है वो। तो शुरुआत करेंगे डिविडेंड से। कंपनी अपने प्रॉफिट का कुछ हिस्सा शेयर होल्डर्स के साथ शेयर करती है, उसे डिविडेंड कहते हैं। डिविडेंड देना किसी भी कंपनी के लिए कंपलसरी नहीं होता है। डिविडेंड देना है या नहीं ये चीज़ कंपनी के मैनेजमेंट पर डिपेंड करती है। अगर कंपनी का मैनेजमेंट ये डिसाइड करता है कि हमें कंपनी का कुछ प्रॉफिट शेयर होल्डर्स के साथ शेयर करना चाहिए तो वो कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर करेगी। वहीं अगर कंपनी का मैनेजमेंट सोचता है कि नहीं, हमें कंपनी का पूरा पैसा कंपनी के बिजनेस में ही रीइन्वेस्ट करना है या फिर किसी और चीज़ के लिए इस्तेमाल करना है, तो कंपनी का मैनेजमेंट डिविडेंड नहीं देगा। तो डिविडेंड देना पूरी तरह से कंपनी के मैनेजमेंट पर डिपेंड होता है। कई सारी कंपनीज ऐसी है जो रेगुलर डिविडेंड देना पसंद करती है, जैसे कि TCS, Infosys, Coal India, Oil India etcetera. वही कई सारी कंपनीज ऐसी भी है जो बिल्कुल भी डिविडेंड नहीं देती, जिसमें से एक एग्जांपल है अवेन्यू सुपरमार्ट, जो डीमार्ट नाम की सुपरमार्केट चेन चलाती है। अगर हम टीसीएस की ही बात करते हैं तो टीसीएस की शेयर प्राइस फिलहाल तीन हज़ार रुपये के करीब चल रही है और कैलेंडर ईयर 2020 में टीसीएस ने चालीस रुपये पर शेयर का डिविडेंड दिया है, यानी एक शेयर के पीछे हर शेयर होल्डर को चालीस रुपए का डिविडेंड दिया है। कई सारी गवर्नमेंट कंपनीज रेगुलर बेसिस पर डिविडेंड देती है, इसलिए कई सारे इन्वेस्टर्स अपनी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी ही कुछ इस तरह बनाते हैं जिससे उन्हें अच्छा खासा डिविडेंड मिल सके, और इसीलिए वो कई सारी गवर्नमेंट कंपनीज में इन्वेस्ट करते हैं जो रेगुलर बेसिस पर डिविडेंड देती है, जैसे कि Coal India, GAIL, Oil India, ONGC etcetera. लेकिन सिर्फ डिविडेंड के बेसिस पर इन्वेस्ट करने की स्ट्रेटेजी सही नहीं है।
क्यों, इसके बारे में हम इसी वीडियो में आगे बात करेंगे। अब बात करते हैं दूसरे टाइप के रिटर्न के बारे में, जो है शेयर प्राइस के बढ़ने से मिलने वाला रिटर्न। जब कोई कंपनी लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छे बिजनेस परफॉर्मेंस देती है तो उसके शेयर की प्राइस लॉन्ग टर्म में बढ़ने लगती है। वहीं अगर किसी कंपनी की बिजनेस परफॉर्मेंस लॉन्ग टर्म में खराब होने लगती है तो कंपनी की शेयर प्राइस भी लॉन्ग टर्म में गिरने लगती है। शॉर्ट टर्म में कई सारे फ्लक्चुएशंस होते रहते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म में कंपनी की शेयर प्राइस कंपनी के बिजनेस को फॉलो करती है। इसे हम एक एग्जाम्पल के साथ समझेंगे। अगर हम रिलायंस इंडस्ट्रीज की बात करते हैं, जो कि मुकेश अंबानी ग्रुप की कंपनी है, तो रिलायंस इंडस्ट्रीज की परफॉर्मेंस लॉन्ग टर्म में काफी अच्छी रही है। पिछले 10 साल में कंपनी की बिजनेस परफॉर्मेंस काफी तेजी से बढ़ी है, जिसके चलते कंपनी की शेयर प्राइस भी तेजी से बढ़ रही है। अच्छे बिजनेस परफॉर्मेंस के चलते रिलायंस इंडस्ट्रीज की शेयर प्राइस पिछले कई सालों से कंपाउंडेड सालाना 15% से भी ज्यादा रिटर्न दे रही है। वहीं अगर हम अनिल अंबानी ग्रुप की कंपनी रिलायंस कम्युनिकेशन की बात करते हैं तो रिलायंस कम्युनिकेशन की बिजनेस परफॉर्मेंस पिछले कई सालों से काफी खराब चल रही है, जिसके चलते रिसेंटली कंपनी को बैंक्रप्सी के लिए फाइल करना पड़ा। साल 2008 में रिलायंस कम्युनिकेशन की शेयर प्राइस सात सौ पचास रुपए थी, जो कि आज डेढ़ रुपए पर आ गई है। तो इस तरह आपको शेयर प्राइस के बढ़ने से ज्यादा रिटर्न्स कमाने हैं तो आपको उन बिजनेसेस पर फोकस करना होगा जिनका बिजनेस लॉन्ग टर्म में अच्छा खासा बढ़ सकता है। कई सारे लोग इन्वेस्ट करते टाइम सिर्फ डिविडेंड पर फोकस करते हैं, वो कंपनी के बिजनेस परफॉर्मेंस पर फोकस नहीं करते हैं। और जब कंपनी का बिजनेस ही नहीं बढ़ता है तो कंपनी के शेयर प्राइस भी नहीं बढ़ती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर ONGC की बात की जाए तो ONGC एक गवर्नमेंट कंपनी है जो रेगुलर बेसिस पर डिविडेंड देती है, लेकिन कंपनी की बिजनेस परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं रही है। 2010 में ONGC को 19,000 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था, लेकिन बाद में कंपनी का ये प्रॉफिट कम होता चला गया और फाइनेंशियल ईयर 2020 तक ये प्रॉफिट कम होकर 10,900 करोड़ हुआ। कंपनी के इस खराब बिजनेस परफॉर्मेंस के चलते कंपनी के शेयर प्राइस भी गिरने लगी। 2010 में कंपनी की शेयर प्राइस दो सौ छब्बीस रुपए थी और अभी जनवरी 2021 में कंपनी की शेयर प्राइस 96 रुपीज हो चुकी है। सिमिलरली ऐसी कई सारी कंपनीज हैं जिन्होंने रेगुलर बेसिस पर डिविडेंड तो दिया, लेकिन उनकी शेयर प्राइस ग्रोथ निगेटिव रही, जिसके चलते उन्होंने इन्वेस्टर्स को निगेटिव रिटर्न्स दिए। जैसे कि कोल India ने पिछले 10 साल में सालाना माइनस नाइन परसेंट का रिटर्न दिया है, GAIL ने पिछले 10 साल में माइनस थ्री परसेंट का रिटर्न दिया है, वहीं ऑयल India ने पिछले 10 सालों में सालाना माइनस टेन परसेंट का रिटर्न दिया है। तो इससे हमें ये पता चलता है कि सिर्फ डिविडेंड को देखकर काम नहीं चलेगा, आपको कंपनी की बिजनेस परफॉर्मेंस भी देखनी होगी। तो ऐसे भी कई सारी कंपनीज आपको मिलेगी जिन्होंने बहुत अच्छे डिविडेंड्स भी दिए हैं, साथ ही बिजनेस परफॉर्मेंस अच्छे चलने के कारण बहुत अच्छे रिटर्न्स भी दिए हैं, जिनमें TCS, Infosys, HCL Tech, Reliance Industries जैसी कई सारी कंपनीज आती हैं। TCS का प्रॉफिट 2010 में 7001 करोड़ था, जो कि धीरे-धीरे बढ़ता चला गया और 2020 तक बढ़कर 32,340 करोड़ हुआ। तो कंपनी के इस अच्छे बिजनेस ग्रोथ के चलते कंपनी की शेयर प्राइस भी अच्छी खासी बढ़ी है। TCS के शेयर्स ने कंपाउंडेड सालाना 18% से ज्यादा रिटर्न दिया है। इन्फोसिस ने भी पिछले 10 सालों में कंपाउंडेड सालाना 11% का रिटर्न दिया है। HCL Tech, जो कि India की टॉप IT companies में आती है, उसने पिछले 10 सालों में कंपाउंडेड सालाना 24% का रिटर्न दिया है और रिलायंस इंडस्ट्रीज ने भी पिछले 10 सालों में कंपाउंडेड सालाना 15% का रिटर्न दिया है।
तो आपको कुछ इसी तरह की कंपनीज को ढूंढने की जरूरत है। तो आज हम यही रुकेंगे और अगले लेक्चर में बात करेंगे कि Stock Market कैसे काम करता है, उसका काम करने का मैकेनिज्म कैसा है, Stock Market में कौन-कौन से तरीके के इंडाइसेस हैं, किस-किस तरह के इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजीज है, इन सब चीज़ों के बारे में सीरीज में हम बात करने वाले हैं। इस वीडियो को और इस सीरीज को ज़रूर अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कीजिए व्हाट्सएप पर और सारे सोशल मीडिया पर, क्योंकि हमें सभी को फाइनेंशियली लिटरेट बनाना है। मिलते हैं अगले पार्ट में, कहीं मत जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए ताकि हमारे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहे। ये वीडियो और सीरीज आपको कैसे लगे कमेंट करके जरूर बताएं। इस सीरीज में हम आपको बहुत सारा टॉप क्लास कंटेंट फ्री में देने वाले हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। ये सीरीज देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।